चलो यहां से जो सबसे पहला question आ सकता है वो है क्या importance of means of transport आरी बात समझ में यहां पर transportation और communication को lifeline of national economy क्यों कहा जाता है ठीक है तो इससे दो माग का question बनेगा वो यह बनेगा कि pace of development किन दो चीजों पर डेपेंड करता है तो हमने का pace of development पहले डेपेंड करता है कि चीज़ पर क्या production किता हो रहा है और दूसरा यह production वाला जो जो भी चीज़ है यह consumers तक किती जबदी पहुच रही है और यह बाद समयज में ठीक है अब lifeline इनको क्यों बोलते हैं तो हमेशा रजना raw material को फैक्ट्रीज तक पहुचाने के लिए पहुचाने के लिए क्या चाहिए पीपल को एक जगे से दूसरी जगे तक क्यारी करने के लिए आपको क्या चाहिए इसके लवा जब आपको international business करना होता है एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का तो भी आपको क्या चाहिए effective means of transport and communication चाहिए आई बात समय में तो इसलिए development में क्या चाहिए transportation की बहुत importance है as well as communication की ठीक है ना और यह तीनों एक दूसरे से क्या है संहरा है कोविमेंट इस सुमस्य को सब से ठाइब सबसे हो सब से और से साथ करने ओधे wizardर देनवी संपोर्टेंस बढर क्यों में है am i टेरेन पर भी हो जाता है construction नेगोशीट थाया ग्रेडियेंस ऑफ लोग मदलब होता है पहाडों पर भी जड़ सकते है रोड ठीक है ना टो टो सर्विस प्रवाइट करता है फीड़ दो अगले पॉइंट में लिखावा है कि रेलवे स्टेशन तर भी जाना तो आपको रोड से जाना पड़ेगा एरपोर्ट पे जाना है तो में एदिक के लिफस के लिए बहुत शूटेवाल रूरल एरियास के लिए बहुत शूटेवल है फ्लेक्सिबल रेलायबल और स्पी बढ़े ए टीक है नले पेरिशेबल प высок लोट यां तोरोट के टैल पर बहुत काम आते हैं ऐंगे जाएं है इंपोर्टन निया गोल्डन ऊड़ुन के लांडेन में क्या है सिक्स लेंग सुर्ड हाइव थंढ ये डैली कोलकता चैनाइ मॉंबाइ डैली डैली कोलकता चैनाइ मुंबाइ डैली आई बत समझ में नौट-सौथ कोसी नगाटू कन्या कुमारी के एस-वेस्त कोलिडोर का है सिलचरगों को फोरबंदर ओ कि अब्जेक्टिव क्या है रिड्यूस टाइम एंड डिस्टेंस और इसको कॉन मेंटेन करता है एन एच ए आइड नाशनल हाइवे अथोरिटी और इंडिया इसके बाद आते हैं इसके थोड़ी चोटी चीज नाशनल हाइवे जो हमारे देश के इंस्ट्रीम पार्च को करने ठीक है कौन मेंटेन करता है CPWD Central Public Works Department अच्छा इसको Central Public Works Department कर रहा है तो स्टेट हाइवे इसको कौन करेगा स्टेट पब्लिक वर्क देपार्टमेंट ठीक है ना और यह नौट टू सौथ भी है इस टू वेस्ट भी है नाशनल हाइवे नंबर वन कौन सा है शेषा सूरी माग कहां से गहां तक डेली से अमरिचसर तक नाशनल हाइवे नंबर या नंबर वन शेषा सूरी माग कहां से कहां डेली तू अमरिचसर स्टेट के हैड को लिंक करते हैं इनको मेंटेन करता है स्टेट पब्लिक वर्क्स देपार्टमेंट से पब्लिक डिस्ट्रिक रोड्स डिस्ट्रिक हैड को क्या करते हैं लिंक करते हैं और इनको मेंटेन कौन करता है इसके अलावा जो रूरल रोड रहते हैं ठीक है वह वह व इसके अलबा अगेन बॉर्डर रोड एक्जाम पॉंट व्यू से इंपॉर्टेंट है ठीक है बॉर्डर एरियास के रोड रो का मितलब होता है बॉर्डर रोड्स ऑगनाइजेशन कब इस्टैब्लिश हुआ था नाइटीन सिक्ष्टी कब इस्टैब्लिश हुआ था नाइटीन ठीक है ना और यह बहुत इंपॉर्टेंट है नौर्थ और नौर्थ इस्टन एरियास में ठीक है और यह हमारी एकनॉमिक डिवलाप्मेंट में भी हेल्प करता है बेसेस ऑफ मटीरियल दो तरह के रोड जोते है ठीक है हमारे रोट डेंसिटी किती है कि में जम्य और कश्मीन में 10 किलोमीटर खेर और के खिता है से वियल्पाई किलोमिक पर स्क्वेर हभंड़े कीलोमेटर ठीक है अ प्रॉब्लम्स असोसीटेड विद रोड ट्रांस्पोर्ट के रोड अभी रिक्वायर्ट से क्या है कम है इन इन इडिक्वेट है लार्ज वॉल्यूम अनमेटल बहुत जादा है नैशनल हाइवेज इन इडिक्वेट हैं सिटीज के रोड बहुत कंजेस्टेड है ठीक है ना पॉलिटीक है और बहुत नैरो है ठीक है ट्राफिक हो जाता है और वेहिकल रोड डबल नहीं हो पाए बट अगर तुम लोग अभी लेटेस्ट बुक देखोगे तो प्रॉब्लम्स ऑफ रोड ट्रांस्पोर्टेशन नहीं दी होई है इस इंपोर्टेंट है हमारे लांग को भी प्रमोट करता है और टूरिजम को भी प्रमोट करता है लॉंग डिस्टिंस के लिए बहुत सही है हमारे देश का इंटिग्रेटिंग पोर्स है हमारी एकिनॉमिक लाइफ तो लाज अक्टें रेलवेइस पर डिपेंड करती है फर्स ट्रेन ऑफ इंडिया कब आई थी 1953 में आई भी कहां से कहां जले थी मुंबई से खाने इंडिया में 16 रेलवे जोंस है त्री तरह की गोजे ब्रॉट 1.676 मीटर मीटर और नारो 0.72 2.61 मीटर हमारे रेलवे का दिस्टिबूशन बहुत अनीवन है factors influencing distribution of railways exam point of view से बहुत important है factors influencing distribution of railways exam point of view से बहुत important है सबसे बहुत कहा है physiography, economy, administration और density of population यह चार है यह चार कहा है factors अब जो नीचे हम लोग पढ़ेंगे वो इन चारों मैंसे कौन सा factor कहां पर प्रेजेंट है और कहां पर favorable तरीके से प्रेजेंट है और कहां पर unfavorable तरीके से प्रेजेंट है factor चाह रही है physiography, physiography मतलब पहाड़